हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सब लोग बढ़िया हैं, भले चंगे हैं। मैं भी बढ़िया हूँ एंड आप लोगों से एक अपडेट शेयर करनी थी। मैंने इंस्टाग्राम पे एक नया पेज क्रिएट किया है, Kiran Shahppuri एकेडमी, और ये पेज स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए है जो टैरो सीखने में इंटरेस्टेड हैं, टैरो में अपना करियर बनाने में इंटरेस्टेड हैं। तो ज़रूर इस पेज को फॉलो करें क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें related and connected to learning tarot I will be sharing, exclusive tips, insights, upcoming workshop. इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए September 2024 की Love Tarot Reading। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि September मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आप क्या महसूस करेंगे, आप दोनों के बीच में September मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप September मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं September 2024 की Love Tarot Reading। तो चलिए कैंसेरियंस, आप लोगों के लिए देखें कि September 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली September मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है अनकंडीशनल Love. कुछ टाइम से या फिर September स्टार्टिंग में या September मंथ में बहुत एक अनकंडीशनल Love, फीलिंग्स, इमोशंस आप अपने Partner के लिए मन ही मन महसूस कर सकते हैं। और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी थोड़े से आप इमोशनली सेंसिटिव हो रहे हैं, थोड़ी सी आपकी इमेच्योर एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, जहां पर हो सकता है कि Partner की बहुत एक अटेंशन आप चाह रहे हैं, थोड़ा सा इमोशनली डिमांडिंग हो रहे हैं और एक बचकाना सा बिहेवियर, बचकाना सा एटीट्यूड आपका रह सकता है। हो सकता है Partner से अगर आपकी बहुत टाइम से या कुछ टाइम से बात नहीं हुई तो उनके तरफ से मैसेज का वेट कर रहे हैं, या फिर आपको खुद ही लग रहा है कि मैसेज करें ना करें, और इन्हीं सब चीज़ों को लेकर या कोई और भी रीज़न हो सकता है, काफ़ी इमोशनल हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं और सेंसिटिव भी होते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए मिड September के लिए एम्प्रेस रिवर्स का कार्ड कहता है बहुत एक Love केयर आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं और कहीं आपके एटीट्यूड, आपके बिहेवियर में भी किसी ना किसी लेवल पे यही चीज़ें रिफ्लेक्ट होती हुई दिख रही हैं। और कहीं देखिए ओवर Love, ओवर केयर आपको मन ही मन थोड़ा सा प्रेशराइज भी करता हुआ दिख रहा है, क्योंकि होता है ना जब हम बहुत ज़्यादा ही गिविंग हो जाते हैं, हमारी एक्सपेक्टेशंस बहुत बढ़ जाती हैं और सामने से उस तरीके का रिस्पॉन्स नहीं मिलता जैसा हम चाह रहे हैं, तो फिर हम परेशान होते हैं। तो देखिए यहाँ पे वेट डाउन का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा स्ट्रेस, टेंशन भी आप मिड सितंबर में या सितंबर मंथ में महसूस कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर अभी तक जो मैंने कार्ड्स देखे कोई भी नेगेटिव कार्ड नहीं है, तो कुछ भी नेगेटिव रीज़न की वजह से मुझे नहीं लग रहा कि आप प्रेशराइज या टेंशन स्ट्रेस महसूस कर रहे हैं। इनफैक्ट देखिए मैं सभी कार्ड्स पे एक नज़र डाल रही हूँ और पूरी ही सितंबर मंथ में फिर से मैं कहूँगी कुछ भी नेगेटिव नहीं होता हुआ दिख रहा है, तो कोई नेगेटिव रीज़न प्रेशर टेंशन का नहीं रह रहा है। होता है ना कभी-कभी हम ही बहुत इमोशनल हो रहे हैं और हम ही अपने मन में बहुत चीज़ों को बड़ा बना रहे हैं, या फिर से मैं कहूँगी जब हम सेंसिटिव हो जाते हैं, हमें छोटी-छोटी सी बातें हर्ट करती हैं, छोटी-छोटी सी बातें बुरी लगती हैं, और जब हमारा मूड ठीक होता है तो हम खुद पे ही हंसते हैं कि हम खाम खाई you know कितना एक यू नो अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस कर रहे थे। तो इस तरीके की एनर्जीज भी इक्का दुक्का या कुछ कैंसेरियंस के लिए रह सकती हैं और ये एक रीज़न ज़्यादा you know tension और स्ट्रेस का रहता हुआ दिख रहा है। फिर से कहूँगी कोई कॉन्क्रीट मेजर रीज़न परेशानी का नहीं है या कुछ ऐसा ख़राब नहीं हो रहा है जिसकी वजह से आप परेशान हो। आप परेशान अपनी ही इमोशंस, अपनी ही फीलिंग्स, अपना ही जो बहुत एक लव महसूस कर रहे हैं उसकी वजह से होते हुए दिख रहे हैं। और कहीं इस चीज़ को आप एंड सितंबर में ठीक भी करते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पर थ्री ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि आप ज़्यादा लोगों से मिल रहे हैं, सोशलाइज कर रहे हैं। हो सकता है कि कोई सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन आप ऑर्गेनाइज करना चाह रहे हैं या फिर आप अटेंड कर रहे हैं। सब कैंसेरियंस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन देखिए मिड सितंबर तक हमने देखा कि बहुत इमोशनल, सेंटिमेंटल हो रहे हैं, ओवर लविंग, केयरिंग हो रहे हैं। हो सकता है आपको इस चीज़ का रियलाइजेशन हो कि भाई इन एनर्जीज में से ना खुद को बाहर निकालना है, और जो एक Partner को सेंटर पॉइंट बनाया हुआ है लाइफ का या पूरी अटेंशन और फोकस सिर्फ Partner पे है, थोड़ा सा इस चीज़ को भी न्यूट्रलाइज करना है, मतलब और भी चीज़ों पे फोकस करना है, और भी लोगों से मिलना है। और कहीं you know आप फिर से मैं कहूँगी ज़्यादा सोशलाइज करते हुए दिख रहे हैं, ज़्यादा लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, सेलिब्रेट कर रहे हैं कोई चीज़, या फिर गेट टुगेदर रीयूनियन अटेंड कर रहे हैं, या फिर फिर से कहूँगी ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। एंड डीपर लेवल के लिए कैट लेडी का कार्ड भी इसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है कि आप कहीं थोड़ा सा फोकस अपने ऊपर भी लाते हुए दिख रहे हैं, यानी कि सेल्फ केयर, सेल्फ लव भी प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं।
और अब देखते हैं कैंसेरियंस के आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए, अगर डीपर लेवल के लिए देखें, मन ही मन के लिए देखें, तो आपके Partner के लिए यहाँ पे सोल कॉन्ट्रैक्ट का कार्ड है, लव का कार्ड है और डिवाइन काउंटर पार्ट का कार्ड है। और ये तीनों ही कार्ड्स कहते हैं कि आपके Partner भी आपके लिए उतना ही लव, उतनी ही केयर महसूस कर रहे हैं। सोल कॉन्ट्रैक्ट का कार्ड कहता है उनको ऐसा लगता है कि शायद आपका और उनका बहुत जन्मों का नाता है, बहुत गहरा नाता है, ये सिर्फ इस जन्म की, इस लाइफ टाइम की स्टोरी नहीं है या फिर इस लाइफ टाइम का कनेक्शन नहीं है। आप लोग पास्ट लाइफ से कनेक्टेड थे एक दूसरे से। और लव अगेन कहता है कि बहुत एक care, deep care, deep love वो आपके लिए महसूस कर रहे हैं। डिवाइन काउंटर पार्ट का कार्ड कहता है उनको ऐसा लगता है कि आप उनके बेटर हाफ हैं और आप एक परफेक्ट you know partner हैं जो उनको लाइफ में चाहिए था या फिर you know जो वो चाह रहे थे। लेकिन सरफेस लेवल के लिए देखिए, हो सकता है कि इस तरीके की एनर्जीज आपको ना महसूस हों। कितनी बारी देखिए हम मन से कुछ फील कर रहे होते हैं लेकिन हमारे एक्शंस कहीं ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे होते हैं, या फिर देखिए you know हमें सामने से लगता है कि भाई सामने वाले के एक्शंस इतने वो नहीं हैं, हमारे मुताबिक नहीं हैं, या फिर जो हमारी एक्सपेक्टेशंस हैं उसके उसके हिसाब से नहीं है। उनके एक्शन से हमें लगता है कि वो पता नहीं हमारी परवाह करते हैं नहीं करते हैं, लेकिन मन ही मन उनके मन में एकदम से कॉन्ट्रेरी एनर्जीज हो सकती हैं, यानी कि बहुत आपके लिए लव, प्यार, मोहब्बत हो सकता है। तो इस तरीके की एनर्जीज आपके Partner के लिए रहते हुए दिख रही हैं। अब देखिए इन्हीं एनर्जीज़ के लिए सब कैंसेरियंस के Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रह सकते हैं, लेकिन सबसे पहला कार्ड यहाँ पे नाइट ऑफ वॉन्ड्स का कहता है कि हो सकता है वो ट्रैवल कर रहे हैं या फिर बहुत सारी चीज़ें उनकी लाइफ में हो रही हैं, उसमें वो ऑक्यूपाइड हैं, एक रेस्टलेसनेस, एक एंग्शियस एनर्जीज महसूस कर रहे हैं, कुछ चीज़ों को लेकर इम्पल्सिव हो रहे हैं, कुछ चीज़ों को लेकर बहुत you know enthusiastic, excited हो रहे हैं एंड कहीं जो भी वो चाहते हैं उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स भी लेना चाह रहे हैं और बहुत एक, फिर से मैं कहूँगी, हाई एनर्जी लेवल्स उनके लिए रहते हुए दिख रहे हैं। एंड September के लिए पेज ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है थोड़ा सा प्रैक्टिकल होने की कोशिश करेंगे। तो मिड September तक एक जैसी एनर्जीज हैं और एंड September में उनकी एनर्जीज में एक शिफ्ट आएगा और कहीं एंड September में वो भी थोड़े से चाइल्डिश, थोड़े से you know बचकानी वाली एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं। आपके लिए हमने देखा एक you know emotions, feelings को लेकर इमेच्योर एनर्जीज हैं। उनके लिए यहाँ पे पेज ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है प्रैक्टिकल रियलिस्टिक हो रहे हैं लेकिन बड़े ही इमेच्योर सेंस में, और उनको इस चीज़ की भी हो सकता है कि एंड September में रियलाइजेशन हो कि उनकी बेवकूफ़ी की वजह से आप दोनों के बीच में छोटे-मोटे इश्यूज हो रहे हैं या फिर चीज़ें ख़राब हो रही हैं, क्योंकि मिड अगस्त तक उनकी ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं कि जैसे जोश में होश खो रहे हैं, बस यू नो जो मन में आ रहा है कह रहे हैं, नॉट दैट बैड कह रहे हैं, लेकिन कहीं कॉन्क्रीट हो सकता है नहीं कह रहे हो, प्रैक्टिकल ना कह रहे हो, थोड़ा सा जो उस टाइम पे उनको महसूस हो रहा है उसी डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। और एंड सितंबर में इस चीज़ की रियलाइजेशन उनको हो सकती है कि भाई बचकानी और जोश में होश खोने वाली एनर्जीज हैं, तो थोड़ा सा संभलना चाहिए और इसकी वो कोशिश करते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं कि सितंबर मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए स्टार्टिंग सितंबर बहुत ग्रेट नहीं जा रही है, क्योंकि ग्रीफ सैडनेस का कार्ड कहता है कोई चीज़ आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को परेशान कर रही है, और यहाँ पे भी फूल का कार्ड है। तो देखिए सितंबर मंथ में एक गाइडेंस कार्ड्स की तरफ से होगी कि मैच्योरिटी के साथ आप दोनों ही अपने अपने लेवल पे चीज़ों को डील करें। आपके लिए स्टार्टिंग सितंबर में मैच्योर एनर्जीज दिख रही हैं, आपके Partner के लिए मिड सितंबर से लेकर एंड सितंबर तक दिख रही हैं। और सितंबर मंथ की एनर्जीज के लिए फूल का कार्ड भी कहता है कि भाई गोइंग विद द फ्लो में चले जा रहे हैं, जो समझ में आ रहा है उस डायरेक्शन में चले जा रहे हैं, कहीं केयरलेस हो रहे हैं, कहीं केयर फ्री हो रहे हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहे हैं, और ये एक रीज़न छोटे-मोटे इश्यूज मसलों का ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। लेकिन मिड सितंबर किसी लेवल पर बेहतर रहता हुआ दिख रहा है। किंग ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि आप दोनों एक दूसरे से कनेक्ट कर रहे हैं, बहुत लविंग केयरिंग प्यार मोहब्बत वाली बातें हो रही हैं, हो सकता है डेट पे जा रहे हैं, या फिर से मैं कहूँगी अपनी फीलिंग्स लव एक्सप्रेस कर रहे हैं। डीपर लेवल के लिए इंटरनेट का कार्ड है, हो सकता है इंटरनेट के थ्रू कनेक्ट कर रहे हैं या इंटरनेट के, अ, थ्रू यू नो चीज़ें किसी लेवल पे रिजॉल्व हो रही हैं, सॉल्व हो रही हैं अगर इश्यूज रह रहे थे। एंड एंड सितंबर के लिए फोकस का कार्ड कहता है जो भी डिस्ट्रैक्शंस हैं, जो भी चीज़ें बॉदर कर रही हैं या फिर जिसकी वजह से Relationship में इश्यूज हो रहे हैं, उनको साइड पे रख के Relationship पे फोकस कर रहे हैं, Relationship को प्रायोरिटाइज कर रहे हैं। और यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक दूसरे से कनेक्ट तो करना चाह रहे हैं, लेकिन छोटे-मोटे इश्यूज या फिर देखिए कभी होता है ना कि हमने प्रोग्राम बनाया, प्रोग्राम पोस्टपोन हो गया, या फिर वेकेशन का आप लोग एक दूसरे के साथ प्लान बना रहे हैं और उसमें छोटे-मोटे इश्यूज हो रहे हैं। And this is nothing to be concerned और बॉदर्ड अबाउट, क्योंकि कुछ भी नेगेटिव नहीं है। You know वैसे ही कभी हम प्रोग्राम बनाते हैं तो हमारा कोई काम आ जाता है और प्रोग्राम आगे पोस्टपोन हो जाता है, तो इस तरीके की चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। और अगर पहले से ही आपका घूमने का प्रोग्राम था, एक दूसरे के साथ वेकेशन पे जाने का प्रोग्राम था, कोई चीज़ यू नो सेलिब्रेट करने का प्रोग्राम था या किसी सेलिब्रेशन में जाने का प्रोग्राम था, तो वो थोड़ा सा पोस्टपोन हो सकता है या फिर उसको लेकर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन या फिर माइनर इश्यूज रह सकते हैं। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए सितंबर 2024 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।